भक्त जनों नमस्कार पढ़नाम जैमातादी मैं आज आप लोग को संकट मुचन बजरंग बोली से अपनी समस्या के निदान करने के लिए एक महा उपाय बता रहे हूं जिसके करने से आज बहुत बड़ी महायोग बन रहा है आज पुन्यमा भी है हनमान जैनती भी है तो इसलिए आज पुन्यमा के दिन और पंच मुखी बजरंग बोली के जैनती का भी आज दिन है जनम दिन भी है तो आज महा उपाय कर लो भक्त जनों कितनी भी बड़ी संकट हो आप लोग को आज करने से दूर हो जाएगी तो आये जानते हैं क्या करना है एक नारियल लेना है ऐसी नारियल इसे ये बजरंग बोली के जो पीला सिंदूर लगता है ये लगा लेना है जैसे आप लोगों को मैं दिखा रही हूं इसके बाद ऐसे ये काला धागा लाना है ये कहीं भी आसानी से आप लोगों मार्केट मे मीर जाता है काला धागा बोलो इसको मौली बोलो इससे अपनी मन की जो भी संकट है इसको इसे बोलते हुए इसमें कि इसको ऐसे बांध करके और अपनी जो भी चा के लिए अपन रख रहे हैं भले वह संधन सम्धा की ओ या अपनी सरीर में कंश्ट बीमारी के हो चाहे कोई तकलीप हो बहुत दिन से आपकी कोई इक्षा हो वो पूरी नहीं हो रही है या किसी भी परकार की आपकी समस्या हो तो यह धागा बान करके कहीं पर भी बजरंग बली का आज मंदिर दिखे के आप गाउं में छेत्र में सहर में हर परपित कर देना है और बोलना है कि है संकट मोचन हनुमान बजरंग बली हमारी यह मनुकामना के लिए मैं आपकी भेट दे रही हूं तो यह हमारी भेट सुबकार करें और समस्या का निदान करें पर इतना करते ही भक्त जनों एक छोटा सा नार्यार और यह काला धगा आप लोकों जिन्दगी में बहुत बड़ी कम्याबी दिला सकती है और कोई भी संकट से छुटकरा दिला सकती है तो भक्त जनों माताय बहने यह उपाय आज जरूर कर ले जै माता दी